नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम कक्षा 10 के लिए ardhvarshik pareeksha 2023 के लिए जो है विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करवाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, आपकी जो बुक है उसमें जो तीन पार्ट होते हैं विज्ञान के में, एक पार्ट केमिस्ट्री का होता है, एक पार्ट जो है फिजिक्स का होता है और एक पार्ट जो है आपका बायोलॉजी का होता है। तो हमने जो है इसको तीन पार्टों में डिवाइड किया है, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी। उन तीनों पार्टों को हम अलग-अलग करवाएंगे। तो हमने यहाँ पर पार्ट वन जो है आपके लिया है और पार्ट वन में हमने जो आपके फोर जो पार्ट हैं केमिस्ट्री के, जिसमें पहला पार्ट है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, दूसरा है अम्ल क्षारक एवं लवण, तीसरा है धातु एवं अधातु और चौथा है कार्बन एवं उसके यौगिक। तो इन चारों को हमने इस पार्ट वन में लिया है। इसके बाद हम जो है आपके बायोलॉजी के पार्ट टू में लेंगे और जो फिजिक्स के जो पार्ट बचेंगे उनको पार्ट थर्ड में हम आपको करवाएंगे। और उसके बाद जो है इसके इम्पोर्टेंट जो न्यूमेरिकल है उसको हम करवाएंगे। और जो विज्ञान के यहाँ पर जो आपके डायग्राम्स, इंपॉर्टेंट डायग्राम्स, वो हम आपको जो है पहले ही करवा चुके हैं। और इस जो पार्ट है इनमें हमने जो है 2 नंबर से लेकर 3 नंबर 4 नंबर तक के क्वेश्चनों को इसमें ऐड किया है। हम 1 नंबर वाले क्वेश्चन और जो एमसी के क्वेश्चन उनको हम अलग से आपको करवाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। देखिए, ऐसा क्यों करते हैं कि जो मैग्नीशियम होता है वो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से जो है क्रिया करके क्या कर लेता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेता है। और जो मैग्नीशियम ऑक्साइड और अन्य अशुद्धियाँ जो हैं, धूल कण व नमी आदि को हटाकर शुद्ध मैग्नीशियम प्राप्त करने के लिए इसे वायु में जलाने से पहले जो साफ करना आवश्यक है। इसलिए जो है वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है। यहाँ पर देखिए, हमारे पास जो गाइड है, तो आपके पास जो भी गाइड है उस गाइड की जो लैंग्वेज है उससे आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। हमने यहाँ पर अलग गाइड ली, आपके पास हो सकता है अलग गाइड हो, तो उसके अनुसार आप जो है उस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप ये वाली लैंग्वेज याद करें, आप आपकी जो गाइड है उसमें इस क्वेश्चन को देख सकते हैं और उसकी जो लैंग्वेज है उसको आप याद कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप सभी जानते हो कि देखिए वह रासायनिक समीकरण जिसके दोनों पक्षों में प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या जो है बराबर होती है वो क्या कहलाती है, संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे इसने क्या बोला है कि जैसे मान लो कि इस तरफ जो है हमारे अभिकारक है यानी क्रिया कर रहे हैं और जो उत्पाद बनेगा उन दोनों में यानी कि इस तरफ भी और इस तरफ भी जो उनके जो परमाणु की संख्या है वो बराबर होना चाहिए, तो उस समीकरण को क्या कहलाया जाता है, उस समीकरण को संतुलित रासायनिक समीकरण कहा जाता है। अब बात करा है कि ये इसको संतुलित करना क्यों आवश्यक है, तो देखिए यहाँ पर इनको संतुलित करना इसलिए आवश्यक होता है कि देखिए रासायनिक अभिक्रिया में हम न तो पदार्थ को बना सकते हैं और न ही हम उसको नष्ट कर सकते हैं, इसलिए जो द्रव्यमान संरक्षण का हमारा रूल्स होता है उसके मुताबिक जो है हम इस द्रव्यमान संरक्षण के नियम को संतुष्ट करने के लिए जो है रासायनिक समीकरणों को संतुलित किया जाता है। यहाँ पर देखिए उदाहरण भी इसने ले रखा है, जैसे जिंक है, अभिकारकों में उत्पादों में ये जो तत्वों की संख्या है, इस तरह से ये इसने दे रखा है। यहाँ पर जो समीकरण दे रखी है जिंक की H two S O four से यहाँ पर इसने अभिक्रिया करवा रखी, ठीक है, तो ये इसका कारण होता है। इसके बाद देखिए विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रियाओं में क्या अंतर है, इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। यानी कि इसने पूछा है कि विस्थापन द्विविस्थापन अभिक्रिया में अंतर, या ये भी पूछ सकता है कि विस्थापन द्विविस्थापन अभिक्रियाओं से आप क्या समझते हैं, इनके एक एक उदाहरण या एक एक इनके समीकरण लिखिए। तो देखिए विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक के अणु के किसी एक परमाणु अथवा समूह के स्थान पर कोई दूसरा परमाणु अथवा समूह आ जाता है, यानी कि एक्सचेंज हो जाता है। देखिए नाम से क्या लग रहा है, विस्थापन, मतलब उसका विस्थापन हो जाता है, यानी कि एक परमाणु की जगह दूसरा परमाणु वो आ जाता है, तो वो होती है विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। जैसे मान लो कि जिंक की हम कॉपर सल्फेट से अभिक्रिया करवाते हैं तो देखिए ये जो कॉपर होता है, कॉपर की जगह पर क्या आ जाता है, जिंक आ जाता है। यहाँ पर देखिए जिंक सल्फेट बन जाएगा और जो कॉपर है वो इससे अलग हो जाता है। तो ये होती है हमारी विस्थापन अभिक्रिया। द्विविस्थापन की बात करेंगे तो द्विविस्थापन में क्या होता है कि वह अभिक्रिया जिसमें आयनों का परस्पर विस्थापन होता है द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। देखिए विस्थापन में तो क्या आता है कि जो परमाणु है उनका जो आदान प्रदान हो जाता है, इसमें किसका द्विविस्थापन में आयनों का प्रदान आदान प्रदान होता है। जैसे मान लो कि यहाँ पर सोडियम सल्फेट है, इसको हम बेरियम क्लोराइड से जो है इसकी अभिक्रिया करवाते हैं, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर बेरियम सल्फेट जो है एक बनेगा और एक बनेगा टू एन ए सी एल, यानी कि सोडियम क्लोराइड यहाँ पर बनेगा। तो यह होती है हमारी द्विविस्थापन अभिक्रिया। इसके बाद संयोजन वियोजन अभिक्रिया भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी आप जरूर करें। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। देखिए जो लोहे की वस्तु होती है वो खुले में होती है, तो उनमें नमी वगैरह आ जाने से उनमें क्या हो जाता है कि जंग वगैरह लग जाती है, जिससे वो नष्ट होने लगती, खराब होने लगती। इस वजह से उनको जंग वगैरह से बचाने के लिए उन पर क्या किया जाता है, पेंट कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? क्योंकि देखिए ये क्या होता है कि जैसे तेल और वसायुक्त भोज्य जो पदार्थ होते हैं इनके उपचयन से बचाव हेतु हम इसमें नाइट्रोजन जो है प्रवाहित कर देते हैं। तेल तथा वसा का जो है उपचयन होने पर ये विकृत गंदी हो जाते हैं, यानी कि इनमें एक अजीब तरह की जो है स्मेल आने लग जाती है, जो उसको हम खाने में भी वो हमें अच्छा नहीं लगता है, यानी कि उसका स्वाद जो है चेंज हो जाता है, गंदा स्वाद हो जाता है। तो इस वजह से जो है तेल और वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से जो है प्रवाहित किया जाता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि निम्न पदों का वर्णन कीजिए, यानी कि संसारण और विकृत गंधिता को आपको समझाना है। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। संसारण का मतलब जैसे कोई धातु होती है तो उसकी जो सतह होती है वो वायु, जल और अपने चारों ओर उपस्थित किसी अन्य पदार्थ द्वारा अभिक्रमित हो जाती है। यानी कि जैसे कोई नमी है तो वो नमी उस उसमें लग जाती है, तो इससे उस पर क्या होती है कि जंग लग जाती है और इस इस तरह की जो वस्तुएं होती है उन्हें संसारित वस्तु कहते हैं और यह जो प्रभाव है वो संसारण कहलाता है। उदाहरण के लिए जैसे लोहे पर जंग लगना, ये एक संसारण का उदाहरण है। विकृत गंधीता की हम बात करें तो विकृत गंधीता में क्या होता है कि इसमें तेल व वसा के उपचयित हो जाने पर ये विकृत गंधी हो जाते हैं तथा इनकी गंध व स्वाद में परिवर्तन हो जाता है। इनमें प्रतिऑक्सीकारक मिलाकर अथवा भोज्य पदार्थों को निर्वातित पात्रों में रखकर अथवा उनमें नाइट्रोजन प्रवाहित करके इस प्रक्रिया को जो है रोका जा सकता है। जैसे कि आलू की चिप्स की थैलियों में नाइट्रोजन प्रवाहित करके उन्हें उपचयित होने से रोका जाता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये विकृत गंधीता होती है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि आश्वित जल विद्युत का चालक क्यों नहीं होता जबकि वर्षा का जल होता है। तो देखिए आश्वित जल जो होता है उसमें हाइड्रोजन आयन यानी कि H plus उत्पन्न नहीं करता है तथा यह उदासीन होता है, इस वजह से उसमें करंट जो है वो जो है प्रवाहित नहीं होता है। जबकि वर्षा जल जो होता है वो अम्लीय होता है और उसमें जो है H plus ion जो है मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, यानी कि H plus जो आयन जो है वो उत्पन्न करता है, इस कारण से वर्षा जल जो है विद्युत का चालन करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है उदासीनीकरण अभिक्रिया से क्या होती है, दो उदाहरण दीजिए। सिंपल क्वेश्चन है कि अम्ल और क्षार के मध्य जो अभिक्रिया होने पर जो लवण व जल प्राप्त होता है उसे ही उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि जब हम क्षार और अम्ल की अभिक्रिया करवाएंगे तो हमें लवण और जल मिलेगा, इसी जो अभिक्रिया होती है उसी को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहा जाता है। सिंपल सी बात है। इसके दो उदाहरण यानी कि दो रिएक्शन यहाँ पर लिखी हुई है। इसके बाद देखिए, इसके बाद हमारे पास एक क्वेश्चन आता है कि जो एसिड रेन होती है यानी कि अम्लीय वर्षा क्या होती है और इसके जो है क्या कुप्रभाव हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वर्षा के जल की पीएच का मान अगर 5.6 से कम हो जाता है तो वह जो वर्षा होती है वो अम्लीय वर्षा कहलाती है। और इसके कुप्रभाव की हम बात करें तो देखिए अम्लीय वर्षा का जो जल है जब नदी में प्रवाहित होता है तो नदी के जल के पीएच का मान कम हो जाता है और ऐसी नदी में जलीय जीवधारों की उत्तरजीविता कठिन हो जाती है। अगला क्या होता है कि अम्लीय वर्षा के कारण जैसे संगमरमर से बना जैसे ताजमहल है वो भी क्या है जो है काला पड़ने लगा है, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट वर्षा में उपस्थित अम्ल के साथ जो है क्रिया कर लेता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सोडियम को केरोसिन में डुबोकर क्यों रखा जाता है। देखिए सोडियम क्या होती है, एक अत्यंत क्रियाशील धातु होती है। अगर इसको हम खुले में रख दें तो ये वायु से ऑक्सीजन से जो है अभिक्रिया करके इसमें जो है आग लग जाती है, यानी कि आग पकड़ लेता है। इस वजह से जो है सोडियम का वायु से संपर्क रोकने के लिए सोडियम को केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि खनिज, अयस्क और गैंग से आप क्या समझते हैं या इनकी जो है परिभाषा दीजिए। तो देखिए खनिज क्या होता है कि धातु युक्त पदार्थों को खनिज कहते हैं, जिनसे धातुओं को विभिन्न विधियों द्वारा प्राप्त किया जाता है, यानी कि जो धातु युक्त पदार्थ होते हैं उन्हें खनिज कहा जाता है। और अयस्क की हम बात करें, उन खनिजों को जिनसे लाभप्रद ढंग से धातुओं का निष्कर्षण किया जा सकता है अयस्क कहलाते हैं। जैसे लैंड का जो अयस्क है वो गैलेना है। गैंग की बात करें तो अयस्क को पृथ्वी में से निकालने पर अयस्क बालू एवं चट्टानी पदार्थों से दूषित होते हैं और खनिजों में बालू या चट्टानी पदार्थों की जो अशुद्धियां उपस्थित होती हैं उन्हें गैंग कहते हैं, यानी कि उन्हें गैंग कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के उदाहरण दीजिए। सिंपल सा आंसर इसका कि जो धातु ऑक्साइड अम्लीय या क्षारीय दोनों प्रकार के व्यवहार उत्पन्न करते हैं या व्यवहार प्रकट करते हैं उन्हें ही क्या कहा जाता है, उभयधर्मी ऑक्साइड कहा जाता है। इन ऑक्साइडों पर लिटमस पत्र का भी जो है कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उदाहरण की बात करें तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड यानी कि एन टू ओ जो है उभयधर्मी ऑक्साइड हैं। इसके बाद देखिए आपसे धातु अधातु में भी भेद पूछा जा सकता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको आसानी से जो है कर सकते हैं। खनिज और अयस्क में आपसे अंतर पूछा जा सकता है, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको भी आप देख लेना। इसके बाद है कि मिश्र धातु किसे कहते हैं, इसके बनाने के उद्देश्य यानी कि मिश्र धातु किसे कहते हैं, इसके दो उदाहरण दीजिए। तो देखिए मिश्र धातु या मिश्र धातु क्या होती है कि किसी धातु का अन्य धातु या अधातु के साथ बनाया गया समांगी मिश्रण जो है वो मिश्र धातु या मिश्र धातु कहलाता है। उदाहरण के लिए जैसे पीतल है, कांसा है, सोल्डर है, स्टील है, ये सब जो है मिश्र धातु यानी कि ये धातु अधातु इनको सब मिक्स करके बनाया जाता है, ठीक है। इनके उपयोग की हम बात करें तो जैसे स्टेनलेस स्टील बना सकते हैं हम, संसरण रोकने के लिए मिश्र धातु बनाई जाती है और घरों में मिश्र धातुओं का उपयोग भी जो है बहुत होता है। घरों के जो बर्तन हैं, पंखे हैं, अलमारी है, इन सब में जो है मिश्र धातुओं का उपयोग किया जाता है। इसके बाद देखिए ये हमारे पास एक मेजर क्वेश्चन है कि अयस्क किसे कहते हैं और तांबे के परिष्करण की विद्युत अपघटनी विधि का जो है चित्र सहित वर्णन करें। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर इसका आंसर है आपकी गाइड में जिसी तरह से इसकी लैंग्वेज दे रखी है उसको आप जो है आसान उसको आप याद कर सकते हैं या आप किताब से भी इसको डायरेक्ट याद कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है कि साबुन और अपमार्जक। देखिए साबुन और अपमार्जक भी ये भी आपके पास बहुत अच्छे क्वेश्चन है, इनमें से भी क्वेश्चन आपका जरूर पूछा जाएगा। और ये जो सारे क्वेश्चन है आपके हाफ ईयरली और ईयरली एग्जाम दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, दोनों में ही ये क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं। इसके बाद हमारे पास ये अपमार्जक है, तो आप इसको देख लेना, मैं इसको पढ़ के नहीं सुनाऊंगा। इसके बाद मिसेल है, मिसेल की मिसेल की संरचना और बनने का इसकी जो प्रक्रिया है वो भी आपसे पूछी जाती है, तो इसको भी आप जो है पूरा याद रखें। और इसकी जो संरचना है यानी कि इसका जो चित्र है उसको भी आप जो है याद रखें मिसेल संरचना को।
इसके बाद है कि हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसके औद्योगिक अनुप्रयोग क्या है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि हाइड्रोजनीकरण क्या होता है कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का द्वि अथवा त्रिबंध के दोनों ओर हाइड्रोजन का जो योग होता है वो हाइड्रोजनीकरण कहलाता है। औद्योगिक उपयोग से जैसे वनस्पति जो तेल होते हैं उनको वनस्पति घी में इसमें बदला जाता है। इसके बाद है कि संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर लिखिए। तो अंतर हम किस तरह से लिखते हैं, एक तरफ संतृप्त हाइड्रोकार्बन लिख देंगे, एक तरफ असंतृप्त हाइड्रोकार्बन लिख देंगे। तो क्या होगा कि ये जो है कम क्रियाशील होते हैं, कौन से, संतृप्त वाले, जबकि असंतृप्त वाले अधिक क्रियाशील होते हैं। और संतृप्त जो है ये ब्रोमीन जल का रंग नहीं उड़ाते हैं, जबकि असंतृप्त क्या है, ब्रोमीन जल का रंग जो है भूरा रंग उड़ा देते हैं। और इसके बाद जो है जो संतृप्त होते हैं ये ओजोन के साथ जो है ओजोनाइट नहीं बनाते हैं, जबकि असंतृप्त जो है ओजोन के साथ ओजोनाइट बनाते हैं। और संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, ये प्रतिस्थापित क्रियाएं प्रदर्शित करते हैं, जबकि असंतृप्त जो है योगात्मक अभिक्रियाएं जो है प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि साबुन और अपमार्जक में अंतर। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, साबुन और अपमार्जक में आप अंतर याद रखें। तो यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट, ये हमने केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो हमने आपको यहाँ पर बताए हैं। और इनमें से आपके एग्जाम में हाफ ईयरली में और ईयरली एग्जाम में हंड्रेड परसेंट जो क्वेश्चन आपको आने वाले हैं। तो आप इन क्वेश्चनों को ज़रूर करें। आप इसके अलावा भी और कर सकते हैं, हम आपको मना नहीं करेंगे। हम ये भी नहीं बोलेंगे कि केवल आप यही पढ़ के जाएं, हम ये बोलेंगे कि इनमें से आपको क्वेश्चन ज़रूर मिलने वाले हैं। और आपका विश्वास जो है हमें मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर इस वीडियो में आपको कोई कमी दिखती है या कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जो है ज़रूर करेंगे। और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। एंड अगर हम चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।